हेलो बच्चों वेलकम टू पीवियर स्टडी जैसा कि आपको पता है कि देली आप इस समय का च्छानों की मैथमेटिक्स पढ़ रहें साम के टाइम और जून में जो टाइम चल रहा है 2022 में वो है साम को छे बजे एक्सरसाइज 13.6 आपका चैप्टर चल रहा है प्रिष्टिय बढ़ते हम लोग कोश्चन पर उसके पहले आप कुछ इंप्वाटेंट स्लाइड आ रहा है इन्हें ध्यान से देख लिजिए स्क्रिंसाट ले लिजिए फिर हम कोश्चन पर चलेंगे बहुत मस्त तरीके से हिंदी और इंग्लिस दोनों लाइंग्वज में यह कोश्चन ह है कि एक बरतन है इसे मैं इंग्लिस में पढ़ देता हूं कोश्चन सुन लिजी इंग्लिस मीडियम वाले द्यान से हिंदी वाले देख लिजिए बगल में कोश्चन सुनियेगा कह रहा है दसा कम्फ्रेंस आफ दा बेस आफ आफ और सिलेंड्रिकल विजल इज वन थर्टीटीव सेंटिमेटर विजल मतलब बरतन भी एसस एल ओके एंड इट्स हाइट इस 25 सेंटिमेटर हाउ मेनी लीटर साफ वाटर कैन इट होल इफ वन थाउजन सेंटिमेटर क्यूब इक्वाल वन लीटर ओके इनका कहने का यह मतलब है एक बार मैं फिर पर देता हूं दस सर्कम्फ्रेंस आफ दा बेस आफ आफ आस सिलेंड्रिकल विजल मतलब बरतन भी एसेंटिमेटर यानि एक बेलनाकार बरतन के जो आधार की परिदी है यानि सर्कम्फ्रेंस वह और उसकी उचाई 25 सेंटिमेटर है तो इस बरतन में कितने लिटर पानी भरा जा सकता है सबसे बहुत लिको गिबन बिंस दिया है लिखो फटा फट लिखो लि सेंटीटिइड गीमिटर और का दिया विए पर दिदी आ उनी यानी निफिकारों डी सब्सक्राइब सकते हैं फिरखार सेंटिदिया है एक्षैनी साओं ने इसमें कुछ दिया है नहीं दिया है कि आर हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि हम अगर बरतन में लीटर पानी निकालेंगे आयतन निकालेंगे तो हमें रेडियस चाहिए रेडियस कैसे निकलेगा यह हमें नहीं पता है हम लिखेंगे अता बृत्त की परदी एज देखो बृत्त काहे को लिख रहें भी बता रहा हूं समझो यह टूपाइयार होता है ना देखो यहां पर समझो पहले अब रिदिकी काहे में लिख रहा हूं एक्चुली यह बरतन का इधर मैं फिगर बनाऊंगा पहले उसे देख लो फिर आपको क्लियर हो जाएगा मैं वूल रहा हूं को दिए साथियों यह ची बरतन्ज भंधाना जो आपको यहां पर देखो बृत के आकार का नहां पर सम्झो कैसे सी नीचे जो है क्या वो बृत के आकार का यह तो किया करोगे लगा देखन Payalepchn son कि मैं साथ में लिए रहा हूं कि आधार की परदी ठीक है तो बृत्य के आकार के तो तूपा यार यह वन थर्टी टू दिया है विटा तो यह हो जाएगा टू इन्टू इसका मान रख दो बाइस बटाफात इन्टू आर आर का मान हमें नहीं पता निकालना है अब इसको हम हल करेंगी धर आएगा क्रास मल्टीपल होगा आप सबको पता है तो यह वान थर्टी टू ऐसे रहेगा है इसका तिर्षा गुड़ा इसमें होगा तो सेबन से हो जायागा एक्वल आर इधर रहने दो यह दोनों आ जाएंगी इधर भाग में हो जाएंगी दो ग है कितने से कटेका बोलो कि 22 तीया यह चाछट दूश से काट दूपहले इसको इसको रहें दो चलो इसको अब 122 22 से काटो बाइस थी चल चाछ चाछ ट टीन सतार यकाइस फाइनल में आप बोल सकते हो कि यह कैसी कवाल र यानि आर का जो मान है वह 21 कंटिमेटर आ गया यहा हो गया आपका रेडियास 21 सेंटीमेटर ओके फाइनल अब इससे आप नोट करो कि देखो आप क्या करना है अभी आंसर नहीं आया हमें निकालना था इसका बैलूम अब लिखो अब लिखो बैलूम आफ सिलेंडर या लिखो बेलन का आयतन बराबर लिखो फट से बैलन का आयतन बराबर फार्मूलत अब को पता है ना आयतन का बैलूम आप सिलेंडर पाई आर्क स्कॉयर एच ओके अठीक है मान रखो पाई कमान बाइस बटा साथ आर कमान रेडियस ट्वंटीवन आया है तो स्कॉयर है तो हम दो बार कर देंगे हाई 25 है जाथ से काट तो इनका गुड़ा करोगे साथियों आप मल्टीपल कर लो चौतिफ हजार सम्थिंग आएगा करके देखो चौतिफ हजार छेसो पचास ना ऐसे कुछ आएगा तो यह कितना आगया चौतिफ हजार छेसो पचास सेंटीमीटर का क्यूब चौकि हमें दिया है क्या दिया यहां पर लिख लो चौकि वन थाउजन सेंटीमीटर क्यूब बराबर वन लीटर यह आपको दिया गया था साथ इफ लिए चौतिफ हजार छेसो पचास सेंटीमीटर क्यूब इकवल चौतिफ हजार छेसो पचास को वन थाउजन से डिवाइड करोगे इकवल थार्टी फॉर पॉइंट सिक्स फाइब लीटर आएगा यह आपका फाइनल अंसर आएगा उमीद है कि आप समझ गए और फट से इसे नोट करेंगे मैं आपको कुछ सिकेंट दे रहा हूं अगया आगे बढ़े बच्चों देखो अभी ऊपर यह थोड़ा फाच छूप रहा था यह इसको देख लो मैंने क्लियर कर दिया आप कुछ नहीं छूप रहा है चलो हो गया नेक्स कुश्चन की तरह आप आगे बढ़िए जल्दी करिए कुश्चन नमबर सिकेंड देखि एंड इस आउटर दियमेटर इस 28 सेंटिमेटर दे लेंथ आप पाइप इस 35 सेंटिमेटर फाइंड दा मास आप दा पाइप इफ वन सेंटिमेटर क्यूब आफ उड हैज मास आफ 0.6 ग्राम यानि एक लकड़ी की बेलनाकार पाइप है और उसका आंतरिक ब्यास 24 सेंटिमेटर है बाहरी ब्यास उसका 28 सेंटिमेटर है पाइप की टोटल लंबाई 35 है तो उसका दरबमान मतलब भार गयात कीजिए कितना वजन होगा देखो कैसे है पाइप यह पाइप तो आप सभी ने देखा होगा भाई जो लोग घर परिबार से बिलांग करते हैं गाउधियाद से यह सहर वाले भी देखते होंगा चछत से पानी उतरता है ना लेकिन लकड़ी की पाइप की बात कर रहा है तो लकड़ी की भी पाइप बन सकती है कोई बड़ी बात नहीं है ये कुछ हैसे दो पाइप में देखो बीच में होल होता है जिसमें पानी महारी निकलता है तो बैझां उस्तिर की पाइप लिफ्त 15 लोकड़ी कि कुछ तो शारता तो थे और तो यह स्मस्ति की रूटा होती है कि यह कétais इसकी अंतरिक बात मोटा यह दो इस पिद्नी जगा जा रही है इंद उल्लों और हमो 살아vis यहां मेरा हो सकता है सीधा ना फिरहाल लेकिन आपको सीधा़ी ben यहोंग और यह उस पाइप की मोटाई है फिर जो कि भीच में जॉब मोटाई संघव तो इसका जो अंदर का यह चीज Cambria यह कितना है 24 है यह तो बोल रहा है ना लेकिन अगर हम जो यह खीचे यहां पर थोड़ा ध्यान देना है बाहरी की जो दोनों लाइन है यहां से सुरू करके भाईया मेरे यहां लाइस्ट वाई लाइन तक जाए लाइस्ट वाली तक याद रखना तो यह क्या है यह 28 सेंटीम टूबर का हो जाएगा यह तो पाइब दो पाइब जैसे रहेगी ठीक है हो गया आगे क्या कहता है कि यह इसकी लंबाई दी गए है इसका द्रमान घ्यात करना है ठीक है सिंपल है लिख लो दिया है पाइब का अंतरीग ब्यास बराबर है और आसे तरह से आपई आज़ास है यानि इनरा रचिएज समझहान चाहता हूं वह इस सेंटीमिटर देन आउटर रेडियस कैपिटल र में 14 सेंटीमिटर अब एक चीछ समझेगा हमें जब पाइब का ब्यास निकालना जैसे बोतल है अगर इस बोतल का स्वरी रेडिया वेलूम निकालना इसमें देखो इसका यह थर्मोई स्टील है यह कुछ मोटा है न जहां मैं पकल रहा हूं यह जिस चीज़ का बना है इसकी मोटाई यह ना अगर हमें इसकी मोटाई निकालना इसका होल देखिए आगे आगे आपको इसमें च्छे देरा पानी अभी नीचे गिर जाएगा तो गंदा हो जाएगा मतलब यहां पर भीग जाएगा यह मोटा है ना कुछ अंदर में उसका कुछ अलग होगा लेकिन अगर बोतल के बाहर का निकालेंगे तो कुछ जादा होगा थोड़ा क्यों क्योंकि बोतल की जो मोटाई है अगर बाहर वारा निकालेंगे तो भी उसी में जुड़ जाएगी तो अगर हमें सिर्फ बोतल का बैलूम निकालना है हम बोतल के बाहरी वाले आयतन से आंत्री का इतन को घटा देंगे तो हमारे बोतल के इस मैठेरियल यह जिस चीज बोतल बना है एक परकर से उसका बहुत एसका डाएगा आउटर फाइप माईनस भय लिमार ऀफ अइसे कुछ वोलेंगे लिखो देखेते जो लिखने वाली बात है मैंने इसको लिख दिया आपका टाइम बचाने के लिए फटा-फट इसको लिख लह बाईफ बाईफ ओढ़ न क्योंकि जो बेलन का होता है तो इसमें कैप्टल आर करोगे आप सब्सक्राइब अगर बाहरी तो क्या क्या इतनार आंत्रीक के लिए क्या करोगे यह इसमाल रच इसमाल अर्बस इस ही में आपको सारे मान रख देने है आपका अंसर आपके सामने दौड करा जाएगा यह मान ह के से हल कर पाएं थोड़ा जगा मिल सके आप इसे नोट कर लीजिए जल्दी से स्क्रीन साइट ले लीजिए उसके बाद मैं इसका मान रखके इसको सलोसन दिखा दूँगा बस आपका कोश्टन कंप्लीट हो जाएगा जल्दी करिए बचो देखो कमेंट के चक्कर में पड़ काई स्क्राइब बचेगा इधर फाइड पीछे बैक कर लो जगा है तो पाई 22 बटरफाद यह मतलब हाइट हाइट इसकी कितना दीथे 28 नहीं 35 दिया था ना भाईया कितना दिया था बाबु यह 35 दिया था तो यह आप रखोगे 35 इंटू इसमें किसी को डाउट नहीं अगर आपने देखा होगा तो माइनस इसमाला ट्वेल आया था ठीक है साथ पचे 35 तो बाइस का पांच में गुड़ा कर लोगे तो पांचुना दस दस ग्यारा ठीक है यह 196 आएगा ना और इसको सब्सक्राइब करोगे तो 144 आएगा ठीक है यह 110 इंटू यह 62 के लगबाग आएगा क्या ऐसे कुछ आएगा तो मल्टीपल करोगे 57 बीस 572 आएगा यह सब सेंटीमेटर में था इसलिए सेंटीमेटर का क्यूब आएगा लेकिन करना क्या था इसमें हमें निकालना था बैलूम जो कि हमें लीटर में फाइंड कर ना होता पर आया है ना क्योंकि हमें निकालना है कि पानी ऊसरी हमें इसका भार निकालना था यार हां देखो लिखो नीचे चूकि यहां पर आपको कुछ चीज़ें दी गई थी वन सेंटीमेटर क्यूब एकक्वल 0.6 गराम इतना क्या है गराम में है लिखो फिर इफ 30 गराम बबर इसको आफ इसी से गुड़ा कर दोगे 0.6 से क्या करोभगे इसका मल्टिपल कर दोगे तो आपका यह 34 12 यह कितना जायागा ग्राम जायागा यह इसका भार है लेकिन यह देखो हजार ज्यादा आ रहा है और एक किलो ग्राम में सब्सक्रीं एक कीजी एक हजार ग्राम होता है इसको हम क्या करेंगे केजी में चेंज कर लेंगे 1000 से भाग करके है ना तो आप इसको केजी में करोगे बाबू तो 34.32 केजी आएगा ये कैसे आया नहीं समझ में आ तो मैं बता दूं बोलो बता दूं कैसे आया देखो सुनो इधर साइड में समझ लो इसको क्योंकि 1000 ग्राम बराबर वन केजी इस लिए 3432 ग्राम बराबर 3432 एक हजार फे भाग करोगे तीन अंग पे आपका क्या हो जाएगा बैस में जीरो भी था क्या एक मिनट रुको 1000 से भाग करना है यहां पे देखो एक सुन्न था लाइस्ट में इसमें एक जीरो भी था क्या नहीं यहां पे जीरो नहीं था देखो इसमें लिखने का एक फाइदा यह हुआ कि बाबू यह इतना नहीं आएगा इसे 1000 से भाग करोगे अच्छा हुआ लिखने का फाइदा मि यह ग्राम है पाइप का भार है तीन किलो की लगवख पाइप है सारे तीन किलो की चौटिस किलो थोड़ी हो जाएगी लिख लो इसक्रीन साथ ले लो फटा-फट मैं आगे बढ़ता हूं कुश्ण दिखा देता हूं चलो कि रुको कि कुश्ण मैं अब आपको दिखा दिया हूं इसका थमनल के लिए भी स्क्रीन साथ ले सकते हैं साथ ही हमारे कि दन इसमें किसी को कोई डाउट नहीं नो डाउट चलो बच्चों तो आज के लिए इसके आगे हम पढ़ाएंगे आपको अगली कलास में तब तक के लिए आप देखते रहें पीब्यार स्टडी अपना और अपनों को ख्याल रखें महिनत करते रहें आगे बढ़ते रहे हार नहीं मानना है हां हचलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में लेकिन एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना तेंक्यू